मुझजफरपूर में बच्चों के विवाद में प्रेगनेंट महिला की बेहरहमी से जमकर पिटाई की गई जिससे बच्चे की पेट में ही मौत हो गई घटना के बाद इलाके में संसनी फैल गई है मामला जिले के सक्रा थाना अंतरगत बर्यारपूर ओपी के बाजितपूर की है सूचना पर पहुँची बर्यारपूर पूलिस में महिला समेट दो लोगों को हिरासत में लिया है दोनों से थाने पर पूस्ताज की जा रही है वहीं बच्चे की मृतिव के बाद परिजनों में कोहरा मचा हुआ है मृत बच्चा गाओं की अंजु देवी का था मामले में अंजु देवी ने बताया कि बच्चों के बीच विवाद हुआ था इसको लेकर पंचायती भी बुलाई गई थी पीडिता ने बताया कि उसके बाल पकड़ कर जमीन पर पटक भिया गया इसके बाद आरोपी पक्ष के पती पत्नी वह उसका एक नौकर ने सडक पर पटक पटक कर पीटा इसमें वह बेहोस हो गई बेहोसी की हालत में उन्हें अस्पताल में भेजा गया जहां इलाज के बाद मृत बच्चा पैदा हुआ उन्होंने कहा कि घटना 11 सितंबर की है घटना की शिकायत बर्यारपुर पुलिस से की गई थी इसी बीच आज बच्चे की मृत्यू हो गई इधर मामले को लेकर बर्यारपुर रोपी प्रभारी राजेस यादव ने बताया कि घटना की सूचना पर पुलिस पहुँची थी बच्चे की मृत्यू होने के बाद आरोपी पक्ष की महिला समें दो लोगों को पिरासत में लिया गया है चानविन में दोनों की सनलिपता सामने आई है पुस्ताश की जा रही है पुस्ताश के बाद आगे की कारवाई की जाएगी उसका बहन का क्या नाम है पतनी के नाम नहीं जानते यह घटना कब हुआ था कब मार्पिट हुआ था क्या नाम हुआ अपका अन्जु देवी इसकी प्रास्मिक दर्ज आप करवाए थे था नामे आवे दन दिये थे उस पर एफ फाईयर नहीं आई बर्यारपुर्थाना आपको सुनबाई नहीं लिए यह कौन सा जगा है युसरार है बाजी गुजर मुख्या चौप अच वजे के आस्वास में हैं इक वुष्पट्र के पहुंट पहुंची है लोग उसका नाम दिया है वो लोग उसके साथ ये मार्किट साइट के जिसके बाद उसका खराब होने लगा पर स्पीटल ले जाया गया है इलाज के करम में 11 से लेकर आज रात में तो यह किले पिखवार हैं तुमिलिक पच्छा है सर परीजन करा जी इस मामले को लेकर हम बर्यारपूर था ना उपी में हम आप प्रात्मिक दर्ज करा हैं लेकिन उसमें एक सुचनात्म कावेदन जो बिनोध हैं बिनोध मुखिया उद्दिये थे और उनी के दुवारा बोला गया था कि इस पर अभी कुछ नहीं करना है सर हम समाजिक असर को उसके काम कर रहे हैं और यह भी सुनने में आया है कि जो अभ्यूक्पक्ष है वो कुछ आर्थिक सहायता जो मेडिकल में होता है तो सर अब जो इस मामला को क्या करवाई हो आगला फैयार होगा उसका जो जाच हो गए फैयार होगा इसमें कोई गिरफतार भ और यह जेल जाना है एक महिला है और एक पुरुशा है पर्चेट जाच है पर्चेट